नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे Sikkim में चल रही रेलवे प्रोजेक्ट के बारे में। दरअसल Sivok-Rangpo railway project Indian railway का एक महत्वपूर्ण कदम है, जो लगभग 45 किलोमीटर की दूरी तय करती है। दोस्तों इस प्रोजेक्ट में 14 टनल्स, 17 ब्रिजेस और 5 स्ट्रैटेजिकली लोकेटेड रेलवे स्टेशन शामिल है और ये एक मॉडर्न इंजीनियरिंग का प्रमाण है, जिसमें टनल्स के निर्माण में न्यू ऑस्ट्रेलियन टनलिंग मेथड का इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों आखिर ये प्रोजेक्ट क्यों आवश्यक है? दरअसल Sivok-Rangpo Rail Line पूरा होने से Sikkim को देश के बाकी हिस्से के साथ जोड़ा जा सकेगा, जिसमें टूरिज्म और इकोनॉमिक एक्टिविटी को बढ़ावा मिलेगा। ये प्रोजेक्ट पूर्वोत्तर के सभी राज्यों की राजधानियों को जोड़ने का व्यापक दृष्टिकोण है। दोस्तों ये रेलवे कनेक्शन सिर्फ ट्रैक से कई अधिक है, असल में ये एक विकास का मार्ग है। Sivok-Rangpo रेलवे लाइन 2024 तक कंप्लीट होने की उम्मीद है। टनल्स, ब्रिजेस और स्टेशन पर ध्यान केंद्रित है, जिसमें तिरासी परसेंट टनल्स बनाने का काम पहले ही पूरा हो चुका है। न्यू ऑस्ट्रेलियन टनलिंग मेथड से इन टनल्स को बनाया जा रहा है, जिसका फाइनल लाइनिंग सितंबर 2024 तक कंप्लीट होने की उम्मीद है। दोस्तों ये रेल लाइन इतनी महत्वपूर्ण क्यों है? दरअसल Sivok-Rangpo प्रोजेक्ट का पूरा होना Sikkim को देश के बाकी हिस्सों से जोड़ता है, जिससे टूरिज्म और आर्थिक गतिविधि को बढ़ावा मिलेगा। दोस्तों Sivok-Rangpo रेल प्रोजेक्ट ने 2008 और 9 के बजट में शामिल होने के बाद एक लंबा सफर तय किया है। 25 अगस्त 2023 तक संतानवे प्रतिशत फिजिकल प्रोग्रेस के साथ तेजी से काम किया जा रहा है। टनल्स की सक्सेस, कंप्लीटेड ब्रिज और under construction railway station Sikkim की राष्ट्रीय रेल कनेक्टिविटी को वास्तविक बनाने की प्रयासों को दिखाती है। दोस्तों Sivok-Rangpo new rail line project सिर्फ ट्रैक्स और टनल्स का एक सेट नहीं है, ये Sikkim के लिए जीवन रेखा है। 2024 में इस प्रोजेक्ट का पूरा होना राज्य के लिए एक ऐतिहासिक क्षण होगा। दोस्तों इस परिवर्तनकारी यात्रा पर अधिक अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।